आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, तो हमारा जो प्रश्न है उस प्रकार है, एक एल्केन के हैलोजनीकरण के में हाइड्रोजन परमाणु के विस्थापन की सहजता क्रम हमें बताना है, क्या होता है। हमारे ऑप्शन दोस्तों हैं ए बी सी डी, चार ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमारा उत्तर इस प्रकार से है, उत्तर है हमारा इस प्रकार से दोस्तों, जो कि कहता है कि एक हेल्को एल्केन के हैलोजनीकरण में हाइड्रोजन परमाणु के विस्थापन की सहजता। ठीक दोस्तों, तो जैसे हम दोस्तों कोई अपनी दोस्तों वन डिग्री या दोस्तों एल्केन लेते हैं, जैसे दोस्तों कोई हम लेते हैं C H three C H two C, दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार C H three C H three, यहाँ पर दोस्तों एच। अगर दोस्तों हम इस एल्कोन को एल्केन को लेते हैं, ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों अगर हम इसमें इसका हैलोजनीकरण करते हैं दोस्तों, मतलब अगर दोस्तों जैसे कोई एक्स टू या दोस्तों एक्स टू जो हमारा है वो होगा दोस्तों, हमारा एक्स टू जो होगा होगा या क्लोरीन या ब्रोमीन दोस्तों या आयोडीन। ठीक है दोस्तों, अगर एल्केन का हमें हैलोजनीकरण करना होता है दोस्तों तो हमें प्रकाश में करना होगा दोस्तों। ठीक है, प्रकाश में इसको हम एच न्यू कहते हैं दोस्तों, ये होता है प्रकाश। अब दोस्तों इसका हैलोजनीकरण करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा है दोस्तों ये जो हाइड्रोजन है वो तीन कार्बन से जुड़ा है दोस्तों, जिस कार्बन से जुड़ा है हाइड्रोजन वहाँ पर तीन कार्बन श्रृंखलाएं हैं, तो ये दोस्तों हाइड्रोजन थ्री डिग्री है। ये दोस्तों जो हमारा हाइड्रोजन है दोस्तों, ये जो हमारा हाइड्रोजन है इस कार्बन पर ये टू डिग्री है, क्योंकि दोस्तों जिस कार्बन से जुड़ा हाइड्रोजन वहाँ पर दोस्तों दो कार्बन श्रृंखलाएं हैं। दोस्तों यहाँ जो ये है, ये दोस्तों अगर एक हाइड्रोजन हमारा होता है, ये दोस्तों एक वन डिग्री हाइड्रोजन को जिस कार्बन से जुड़ा है वहाँ से एक कार्बन जुड़ा है। तो दोस्तों हम देखते हैं प्रकाश की उपस्थिति में इन तीनों हाइड्रोजन में सबसे तीव्र क्रिया कौन करता है। ठीक है दोस्तों, तो हम देखते हैं प्रकाश की उपस्थिति में जो सबसे पहले हम इसकी क्रियाविधि देखते हैं, इस क्रिया की। तो दोस्तों जो क्रियाविधि होती है दोस्तों, तो सबसे पहले जो हमारा एक्स है, अगर हम उसको हम दोस्तों सी एल टू मान लेते हैं तो सी एल सी एल होता है दोस्तों। तो जब सबसे पहले पद में प्रकाश पड़ता है दोस्तों, अगर इसको पद वन मान लेते हैं तो दोस्तों ये इस प्रकार से मुक्त मूलक में टूट जाता है और टू सी एल इस प्रकार से मुक्त मूलक बनाता है, क्योंकि दोस्तों प्रकाश में मुक्त मूलकों का निर्माण होता है। ठीक है, उसके बाद हमें दोस्तों पता है, अब दोस्तों हमारा ये जो यौगिक है दोस्तों ये लेते हैं दोस्तों जो हमारे मुक्त मूलक उपस्थित हैं, यहाँ पर सी एस थ्री सी एच एक एच, यहाँ पर दोस्तों C H C S three और सी एस थ्री, इस पर जो हमारा ये यौगिक था हमने जो माना था यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर जो दूसरे पद में ये जो दो सी एल मुक्त मूलक होते हैं दोस्तों, उसमें से सी एल मुक्त मूलक एक इस प्रकार से दोस्तों इस थ्री डिग्री हाइड्रोजन को लेता है और दोस्तों यहाँ पर जो है एक मुक्त मूलक उत्पन्न कर देता है। ये सी एल मुक्त मूलक और एच मुक्त मूलक दोस्तों यहाँ से इस प्रकार से आपस में मिलते हैं और एस सी एल बाहर निकाल देते हैं। और दोस्तों जो यहाँ बनता है बनता है C S three C H H C, यहाँ पर दोस्तों मुक्त मूलक C S three C S three दोस्तों। तो ये जो दोस्तों मुक्त मूलक बना है, ये जो दोस्तों मुक्त मूलक बना है, ये दोस्तों हमारा थ्री डिग्री मुक्त मूलक है, क्योंकि दोस्तों जिस कार्बन पर मुक्त मूलक है वहां से तीन कार्बन जुड़े हैं। ठीक है दोस्तों, ये सी एल यहाँ से हाइड्रोजन ले सकता है, ले, दोस्तों, ले, लेकिन दोस्तों जो सी एल है दोस्तों, सी एल मुक्त मूलक, वो दोस्तों इस, इस हाइड्रोजन को भी ले सकता है इस प्रकार से। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये सी एल इस हाइड्रोजन को भी ले सकता है और एस सी एल निकालेगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो C S three C H मुक्त मूलक बना, ये दोस्तों फिर इसको नहीं लेगा, तो इस प्रकार से C S three C S three. तो दोस्तों ये जो मुक्त मूलक बना है दोस्तों, ये यहाँ पर एक और दो कार्बन से जुड़ा है, जिस कार्बन में मुक्त मूलक एक एच है दोस्तों। तो ये दोस्तों जो होता है टू डिग्री मुक्त मूलक बनता है। लेकिन दोस्तों अगर यही जो सी एल मुक्त मूलक है दोस्तों, अगर इसको हम सी एच टू और एच में लिख लें दोस्तों, अगर यही सी एल मुक्त मूलक है, ये अगर इस एच को ले लेता है दोस्तों इस प्रकार से, तो जो दोस्तों हमारा बनने वाला दोस्तों जो संरचना है वो सी एच टू दोस्तों इस पर मुक्त मूलक सी एच दोस्तों यहाँ पर H C H H C S three C S three. दोस्तों ये जो हमारा मुक्त मूलक बना है दोस्तों, जिस कार्बन से जुड़ा है वहां पर एक कार्बन जुड़ा है और दो हाइड्रोजन है दोस्तों, इसे दोस्तों हम वन डिग्री मुक्त मूलक कहेंगे। ठीक है दोस्तों, और हमें बताना है दोस्तों हैलोजनीकरण में हाइड्रोजन परमाणु के विस्थापन की सहजता क्रम बताना है। मतलब हमें बताना है ये हाइड्रोजन परमाणु दोस्तों वन डिग्री, टू डिग्री या थ्री डिग्री तीनों में से किस में दोस्तों सबसे सहजता से निकलेगा। ठीक है दोस्तों, हमें उसका क्रम बताना है। दोस्तों हमें पता है सहजता का क्रम जो डिपेंड करेगा दोस्तों, निर्भर करेगा दोस्तों, वो सहजता होगी दोस्तों एच निकलने की जो सहजता है, एच विस्थापन, एच विस्थापन की जो सहजता है दोस्तों वो अनुक्रमानुपाती होगी दोस्तों। एच विस्थापन की जो सहजता है वो दोस्तों अनुक्रमानुपाती होगी दोस्तों बनने वाले मुक्त मूलक मुक्त मूलक के स्थायित्व पर। ठीक है दोस्तों, जितना स्थायी मुक्त मूलक बनेगा उतना सहजता से H विस्थापित होगा। ठीक दोस्तों, और जो मुक्त मूलक का स्थायित्व है दोस्तों वो निर्भर करता है दोस्तों प्लस आई प्रभाव पे तथा दोस्तों प्लस एच प्रभाव पे। प्लस एच प्रभाव का मतलब होता है दोस्तों अल्फा हाइड्रोजन की संख्या। ठीक है दोस्तों, तो हम देख सकते हैं जो हमारा थ्री डिग्री मुक्त मूलक है, यहाँ पर दोस्तों इन तीन समूहों का प्लस आई प्रभाव भी लगता है तथा दोस्तों प्लस एच प्रभाव भी लगेगा। यहाँ पर दोस्तों केवल इस तथा इन दो का प्लस आई प्रभाव, यहाँ पर दोस्तों इस मुक्त मूलक में दोस्तों केवल इस समूह का प्लस आई प्रभाव लगेगा। तो दोस्तों जो स्थायित्व होता है हमारा दोस्तों, जो हमारा मुक्त मूलक का दोस्तों स्थायित्व है, स्थायित्व है दोस्तों जो मुक्त मूलक का, वो सबसे स्थायी थ्री डिग्री होता है, फिर टू डिग्री होता है, फिर वन डिग्री होता है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों तीन कार्बनों का प्लस आई प्रभाव तथा दोस्तों तीन प्लस आई प्रभाव रहते हैं तथा दोस्तों प्लस एच प्रभाव भी रहता है। यहाँ पर दोस्तों दो का प्लस आई प्रभाव, दो प्लस आई प्रभाव और प्लस एच भी रहता है। यहाँ पर दोस्तों केवल प्लस आई प्रभाव एक कार्बन का रहता है। तो दोस्तों इसलिए हमारा three degree, two degree, one degree होता है दोस्तों। ये होता है मुक्त मूलक का स्थायित्व का क्रम होता है, ये होता है मुक्त मूलक के स्थायित्व का क्रम। ठीक है दोस्तों, मुक्त मूलक के स्थायित्व का क्रम ये होता है दोस्तों। थ्री डिग्री अगर सबसे ज़्यादा दोस्तों मुक्त मूलक स्थायी है तो एच विस्थापन की सहजता थ्री डिग्री की सबसे ज़्यादा होगी, फिर टू डिग्री की होगी दोस्तों। तो जो एच विस्थापन सहजता है दोस्तों, एच विस्थापन सहजता है दोस्तों, वो दोस्तों थ्री डिग्री की सबसे ज़्यादा, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। ठीक है दोस्तों, three degree, two degree, one degree, तो ये हमारा होता है उत्तर। वो हम इस प्रकार से दोस्तों इसकी व्याख्या करते हैं कि दोस्तों बनने वाला मुक्त मूलक जो सबसे स्थायी होगा उसका दोस्तों जो हाइड्रोजन होगा वो सबसे सहजता से विस्थापित होगा। ठीक है, तो दोस्तों हमें पता है जो सहजता का क्रम है दोस्तों, हमें वही लिखना है। हाइड्रोजन परमाणु की विस्थापन की सहजता हमने देखा थ्री डिग्री सबसे दोस्तों सहज होता है, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, मतलब थ्री डिग्री एच दोस्तों परमाणु ग्रेटर देन मतलब बड़ा, मतलब जी टी मतलब दोस्तों greater than two degree hydrogen परमाणु, फिर greater than one degree hydrogen परमाणु, मतलब दोस्तों हमारा ए ऑप्शन सही होगा। मतलब थ्री डिग्री हाइड्रोजन परमाणु सबसे बड़ा होता है सहजता में, ग्रेटर देन मतलब बड़ा, टू डिग्री हाइड्रोजन परमाणु से ये ग्रेटर देन मतलब ये बड़ा होता है वन डिग्री हाइड्रोजन परमाणु से दोस्तों, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए सही होता है। वो हम इस ऑप्शन की व्याख्या इस प्रकार से हमने की है। ठीक है दोस्तों, ठीक है, वो भी मुक्त मूलक के स्थायित्व के आधार पर। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।